नमस्कार मैं हूँ शार्दा जैस्वाल आप देख रहें इन 24 न्यूज आज बात करेंगे धगदग गल की जिहां बॉलिवूज एक्ट्रेस माधुरे दिख्षित की जिनकी राज़ीती में एंट्री को लेकर अटकले ते जूर गई है मशूर बॉलिवूज एक्ट्रेस वाले लोगसमा चुनाओं में अपनी किस्मत आजमा सकती हैं सूत्रों की माने तो माधुरी दिख्षित काफी वक्त से भारती जनता पार्टी के निताओं के साथ संपर्क में हैं हालांकि अभी तक उन्होंने साफ नहीं किया है कि वह अगर आने वाले चुनाओं में लड़ जा रही है हालांकि वर्तमान सेट सीविशेना के खाते में हैं और गजनन किर्तिकर जो शिंदी गुट में हैं वह यहां से सांसद हैं और उनकी सित इस बार ठीक भी नहीं है ऐसे में सीट पर समझोते के तहट बीजेपी माधुरी दिक्षित को लड़ा सकती है इस सीट पर इस बार भी संजे निरुपम कॉंग्रेस से बड़े दावेदार हैं जो की किर्तिकर के खिलाफ मजबूत विकलत है ऐसे में माधुरी के लड़ने से निरुपम की राह मुश् कि क्या कुछ जानकारी है आपके पास पिलकुर साथा देखिए जिस तरह से बतादे कि गणपती उस्तों जब महरास में चल रहा था उस दौरान जब घ्रियमंत्री अमिस्सा लालबात की राजा का दर्सन करने आये थे उस दौरान माधुरी दिक्षित जो है अमिस्सा से कर दिया था उन्होंने का तक अभी राजनीती में जाने का मेरा कोई भी प्रोग्राम या कए कोई शिडियूल नहीं बना है इस तरीके से कल जब न्यूजी लैंड और भारत का सेमी फाइनल मैच वांखेड़े स्टेडियम में खेला जा रहा था तो माधुरी दिक्षित और महाराष्ट के उप मुख्यमंत्री अजीद पवार और मुंबई बीजेपी अब्जेक्स आसीज सिलार और एन्सीपी ने तब प्रफुल पटेल के साथ उनको इस्टेडियम के बालकनी में देखा गया जिसके बात से एक बार फिर राजनीतिक जलियारे में एक कयास लगाना सुरू हो गया है कि आने वाला दोहजार चौबिस का जो लोगस्भा चुनाओ होगा उसमें माधुरी जिसित अपनी राजनीतिक कैरियर की सुरुवाद कर सकती है अपने किसमत अजमार सकती है लोगस्भा चुनाओ और लड़ सकती है अब तक इस पर कोई अधिकारिक बयान सामने नहीं आया है लेकिन जिस तरह से वीडियो और फोटो वाइरल हो रहे हैं उससे राजनीतिक गल्यारे में कया सब्सक्राइब बयान दिया था उन्होंने कहा था कि आने वाले समय में वो राजनीति में एंट्री ले सकती हैं वहीं अब माधुरी दिक्षित क्या लगता चीन इस तरह इसацию डर कि आने वाला दोहजान सOODर लोकसाइल में वालीवुद गठी राजनीति में शक्री हैं चाहे हो हेमा मालुंई की बात करें यह नि की बात करें ऐसे तमाम अविनेत्रियां और अविनेता जो है राजनीती में सक्री हैं स्थार्दा लेकिन जिस तरह से अब धंगदगर्व की अगर बात करें तो धंगदगर्व माधुरी दिख्षित की भी एंट्री को लेकर कयास लगाये जा रहा है और आने वाला जिस तरीके से पहले बीजेपी नेताओं के संपर्ट में थे खुछ ग्रीव मंत्री अमिस्टा से उन्हें मुलाकात की थी जेपी नडदा से मुलाकात की थी और जिस तरह से एंसीपी यानि जब बगावत होकर जो दो पाट बने इसमें उप्मुक्षिमंत्री अजीप पवार सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूले